Hello friends, this is Pawan Sharma and I welcome you all to my channel. Guys, बात करते हैं Intraday Stocks के लिए जो रहेंगे 19th of October and the day would be Monday. चलिए शुरुआत करते हैं रिकैप की Nifty के साथ में। अगर आप Nifty में देखेंगे, Nifty ओपन हुआ, नीचे आया, आपने सपोर्ट लेवल पे सपोर्ट लिया और फिर जाके कंसोलिडेट किया, तो आपका एंट्री यहां बनेगा। जैसे मैं आपको हमेशा ये अपना रेक्टेंगल बना के दिखाता हूं, वो कहता हूं कंसोलिडेट कर रहा है। इसी तरह से अगर स्टॉक अपने हाई पे जाके रेसिस्टेंस को फेस करे, उसके बाद कंसोलिडेट करे, या फिर सपोर्ट को टच करके ऊपर जाके फिर कंसोलिडेट करे, वो आपका परफेक्ट एंट्री कहलाता है। तो आपको एंट्री यहां मिला, उसके बाद वो हमारे लिए जो है रेंज बाउंड रहा, which is still you might get up some points, लेकिन कल का मार्केट जो है जिगजैग ही रहा और आने वाला पूरा हफ्ता भी ऐसा ही रहने वाला है। तो अगला स्टॉक देखें अगर आप, अगला स्टॉक था हमारा BankNifty. तो BankNifty में देखिए 23,250 के आसपास का सपोर्ट था हमारे पास में, वो आया, सपोर्ट लिया, उसके बाद कंसोलिडेट किया and then we get a very good run on the upside in Bank Nifty. तो आपका एंट्री यहां बनेगा। अगले स्टॉक की बात करें तो अगले स्टॉक में हमारे पास में एसीसी। एसीसी में देखिए ये हमारा सपोर्ट लेवल था, उसी सपोर्ट लेवल पे आके स्टॉक ने राइज करने के बाद फॉल किया और कंसोलिडेट किया, तो हमारा एंट्री यहां बनेगा और यहां से फिर एंट्री जो है ऑलमोस्ट हमारे सेकंड लेवल्स के आसपास जाके उसने एक अपना जो है मोमेंटम को रोका। यहां पे देखिएगा ये हमारा सन फार्मा है। सन फार्मा में ये जो है कल का सपोर्ट बनाया था, स्टॉक ने ऊपर गया, नीचे लिया, लेकिन अगर आप नोटिस करेंगे पहली कैंडल को तो फर्स्ट कैंडल आपकी डोजी बनी है। तो मैं आपसे हमेशा कहता हूं कि जब डोजी बनती है तो या तो स्टॉक में उसको ऊपर जो ब्रेक करे या नीचे ब्रेक करे, तभी आपकी जो है मोमेंटम क्लियर होगी। और इतनी बड़ी डोजी का मतलब है कि most of the time you might not see a clear run for the rest of the day. तो आप यहां देख भी रहे हैं कि मार्केट नीचे गिरा, उसके बाद फिर एक बड़ी सी कैंडल बनी, या तो आप जो है सपोर्ट पे लिया है, नहीं तो उसमें फिर आपका जो है बाद में कोई मोमेंटम नहीं बनता दिख रहा in Sun Pharma. ICICI bank, ICICI bank में ये सपोर्ट था हमारा, तो मतलब जब भी स्टॉक ऊपर गया उसके बाद अपने सपोर्ट के आसपास आया और कंसोलिडेट किया, which means आपको जो है सपोर्ट के बाद में जो मोमेंटम निकला वो यहां से निकला and you get a rise from 394 to 400 in ICICI bank.
अगला स्टॉक है हमारा अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट में देखिए पहले जो है स्टॉक ने ये हमारा सपोर्ट निकल के आ रहा है, तो स्टॉक ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया और फिर यहीं पे इसने कंसोलिडेट किया और कंसोलिडेशन के साथ में सपोर्ट लेवल भी मिल गया हमें। यहां से फिर हमें जो है एक अच्छी अप मूव मिली जिसने जो है स्टॉक को ऑलमोस्ट सेकंड टारगेट तक ऊपर की तरफ हिट किया। तो ये था हमारा रिकैप। चलिए बात करते हैं स्टॉक्स के बारे में। मेरा पहला पिक रहेगा वो रहेगा फिर से अंबुजा सीमेंट। अगर आप अंबुजा सीमेंट्स को देखेंगे तो ये कल यहां पे आया, उसके बाद एक लो बनाया, फिर हाई, फिर एक वापस से जाके उसी पॉइंट पे रुक गया। मतलब ये जो डबल बॉटम इसने बनाया है और अगर हमें यहां से एक ब्रेकआउट मिल जाता है अंबुजा सीमेंट में तो ये एक अच्छी राइज लेगा ऊपर की तरफ, जो हमें बाइंग अपॉर्चुनिटी में हेल्प करेगा। लेकिन अगर ये 250 का एक, जैसे मैंने आपको बताया रिकैप में, रेसिस्टेंस पे होल्ड करके नीचे आना शुरू हो जाए, वहीं पे कंसोलिडेट करे, तो उसमें आप सेलिंग भी आराम से कर पाएंगे, वो भी जो है अपने डे हाई के ऊपर। तो इसीलिए मैंने अंबुजा सीमेंट को पिक किया है। अगर आप बात करें सीएससी की, तो सीएससी देखिए लगातार गिरता आ रहा था, गिरने के बाद में सीएससी ने होल्ड किया अपने आप को और उसी लेवल के आसपास आके उसने अपने आप को रोका है। तो अगर ये लेवल जो है which is around from 575 to 580, अगर इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो सीएससी में जो काफी लंबे टाइम से नीचे गिर रहा था तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिलेगी। लेकिन अगर ये अपने करंट लेवल को ये जो स्किप कर देगा which is around 572, तो ये फिर से नीचे की तरफ डिप हो सकता है। That is the reason for choosing CESC. बात करें अगर बीपीसीएल के बारे में, तो बीपीसीएल में देखिएगा, यहां से शुरुआत करते हैं और ये वाले पॉइंट बीपीसीएल के लिए ये एक सपोर्ट था थोड़े टाइम पहले, उसके बाद फिर से सपोर्ट बना, फिर यही रेसिस्टेंस बना, आज फिर से वापस ट्राई करने के बाद में वापस जो है बीपीसीएल उसी रेसिस्टेंस को टच कर रहा है जो काफी लंबे टाइम तक उसका सपोर्ट बना था। तो जब भी अगर रेसिस्टेंस अपना ब्रेक करेगा तो एक बड़ी मूवमेंट के साथ में ऊपर की तरफ स्टॉक जा सकता है, इसीलिए हमने बीपीसीएल को पिक किया है। और आजकल जो एनर्जी स्टॉक्स थोड़ा अच्छा परफॉर्म भी कर रहे हैं, सो ये भी आपको काफी हेल्प करेगा। अगला है टाटा स्टील। अगर टाटा स्टील को आप जो है वन आवर के चार्ट पे बॉलिंजर बैंड के साथ देखेंगे तो आपको जो है ये दिखाई देगा कि बॉलिंजर बैंड में लगातार लास्ट वन आवर में काफी मूवमेंट आया है। तो अगर आपको याद हो, मैंने आपसे कहा था कि बॉलिंजर बैंड में अगर लास्ट वन आवर में काफी अच्छी मूवमेंट आपको देखने को मिलती है तो ये माना जाता है कि स्टॉक में वो जो मूवमेंट है वो कंटिन्यू करेगा नेक्स्ट डे। और जो है स्टील की डिमांड प्रोडक्शन बढ़ने की वजह से ये माना जा रहा है कि स्टील सेक्टर एक बार अच्छे से राइज करेगा। उसके पीछे रीजन है हमारा टाटा स्टील। अगर आपको स्टॉक मार्केट को प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम बनाना है इन फ्यूचर, तो आपको जो है chart trading, proper stock selections, कैसे लेवल्स को आइडेंटिफाई करते हैं और कैसे आपको ये पता करना है कि आज मार्केट में पॉजिटिविटी रहेगी या नेगेटिविटी रहेगी, तो उसके लिए आपके पास में एक प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए। उसके लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेक्निकल ऑनलाइन प्रोग्राम पर, जिसमें आपको ये हर चीज सिखाई जाती है। लेकिन अगर आपके पास में टाइम कम है, आप नहीं चाहते चार्ट ट्रेडिंग करना, तो आप थोड़ी सी नॉलेज के साथ में, मतलब आज मार्केट ऊपर जा सकता है या मार्केट ऊपर नहीं जा सकता, उस बेसिस पे भी आप ट्रेड कर सकते हैं। मार्केट रेंज बाउंड हो तो भी आप पैसा कमा सकते हैं। उसके लिए आपको Options Strategy सीखना पड़ेगा जो हमारे वीकेंड क्लासेस होते हैं। तो अगर आपको दोनों प्रोग्राम के बारे में ज्यादा जानना है तो आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं nine seven double one four double one double zero seven to know more about our training program. तो चलिए वीडियो बात करेंगे Nifty के बारे में। Nifty में फिर से मैं दोबारा कहूंगा, Nifty में अभी करंट लेवल जो है 11,600 के पास काफी अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और 700 के पास में जब तक 11,700 तक स्टॉक ऊपर है तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है गिरने के लिए, क्योंकि 700 और 600 दोनों तरफ अच्छा स्ट्रॉन्ग है। लेकिन एक बड़ी प्रॉब्लम यह है कि 800 पे भी काफी अच्छा रेसिस्टेंस है, तो इसका मतलब यह है कि बहुत नैरो जोन में स्टॉक ट्रेड करेगा। 800 के ऊपर जाएगा, थोड़ी देर वेट करेगा, ऊपर जाए तो ठीक है बाय कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद में वो 850 का लेवल हमारे पास में आपको एग्जिट करना पड़ेगा। लेकिन अगर स्टॉक नीचे गिरता है तो आप जब तक वो स्टॉक 7 को क्रॉस करे, थोड़ी देर वहां ट्रेड करे, ऊपर जाने की कोशिश करे, नहीं जा पाए, नीचे गिरे, तो आप डेफिनेटली जो है Nifty में सेल कर सकते हैं और ऊपर की तरफ जाएगा तो आप बाय कर सकते हैं। बात करें अगर BankNifty में, तो कल की जो मूवमेंट थी वो मूवमेंट जो है फाइनेंशियल स्टॉक्स में बाइंग की वजह से थी। अभी हमारे पास में 528 के आसपास की जो क्लोजिंग है या 533 है एक्चुअली, 23 550 का आपको पता है एक अच्छा रेसिस्टेंस है, और आपको नीचे की तरफ गिरेगा तो 530 जो है, 350, सॉरी 23 350 जो है एक अच्छा सपोर्ट लेवल है। इमीडिएट की बात कर रहा हूं मैं। तो अगर 550 के ऊपर स्टॉक जाता है, रुकता है थोड़ी देर, कंसोलिडेट करके ऊपर की तरफ जाना शुरू करता है, तो definitely you can go for buy. अगर वो वहां पर जाके होल्ड करता है और नीचे आके कंसोलिडेट करके गिरना शुरू करेगा तो बिना सोचे समझे सेल कर सकते हैं, अच्छा प्रॉफिट आपको मिलेगा। और 350 ब्रेक हो गया तो वो डिप करेगा सीधा 23,000 पे।
Disclaimer guys that all these video which I create for you are for education purposes. If you are taking any trade on my recommendation, then do consult with your financial advisor before taking those. Guys, अगर आप हमें ज्वाइन करते हैं हमारे Telegram Channel पे तो उसमें आपको लाइव सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं हम लाइव मार्केट में, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। उसके अलावा जो है कुछ डीमैट अकाउंट के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और हमारे वेबसाइट्स का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और जाने से पहले सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। And that's all for today. I will see you into my next video. Have a nice day, take care.